नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं अपने नाइन्थ चैप्टर यानी कि हाइड्रोजन से रिलेटेड। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो कि हमने अभी तक चैप्टर पढ़ा और समझा। तो ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपकी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं या इन्हीं से मिलते जुलते कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो आपको इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से सॉल्व करना है, समझना है और साथ ही साथ इनके नोट्स भी बनाने हैं। और इनसे मिलते जुलते कुछ और क्वेश्चंस अगर आपको अपनी बुक्स में मिलते हैं तो आप इन्हें उन्हें भी सॉल्व करना है इन्हीं के माध्यम से या फिर इन्हीं के थ्रू। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो है कि हाइड्रोजन के समस्थानिकों के नाम लिखिए और इन समस्थानिकों का द्रव्यमान अनुपात बताइए। तो आप लोगों ने हाइड्रोजन या फिर डाई हाइड्रोजन के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है इस चैप्टर में, और इस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही हमने बात की थी कि हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं। तो आप लोगों को मालूम है कि हाइड्रोजन के होते हैं तीन समस्थानिक। अब उनके नाम आप वीडियो को पॉज कीजिए और अपनी कॉपी में लिखिए, तो इससे आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है, और आपको पता भी चलेगा आप एग्जाम्स के लिए रेडी हैं या फिर नहीं है। ठीक है, तो देखिए हाइड्रोजन के होते हैं तीन समस्थानिक, जिसमें से पहला होता है प्रोटियम, ठीक है, दूसरा क्या होता है, सेकंड होता है ड्यूटीरियम, ठीक है, और थर्ड क्या होता है, तो थर्ड होता है ट्राइटियम।
अच्छा, एक बात आप लोग समझ पा रहे होंगे कि समस्थानिक क्या होते हैं। सबसे पहले तो आपको यही मालूम होना चाहिए, है ना, आइसोटोप्स। तो समस्थानिक उन्हें बोला जाता है जो कि परमाणु क्रमांक तो समान रखते हैं, यानी कि एटॉमिक नंबर उनका एक जैसा होता है, लेकिन परमाणु भार यानी कि एटॉमिक मास अलग-अलग होते हैं, है ना। तो प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम तीनों के ही परमाणु क्रमांक या फिर एटॉमिक नंबर एक होता है, ठीक है। तो इनको किस तरीके से लिखा जा सकता है वो भी हम लिखते हैं। तो इसको हम लिखते हैं वन एच वन, ठीक है। तो इसका एटॉमिक नंबर भी एक है, इसका परमाणु भार भी एक है। ड्यूटीरियम, इसका परमाणु क्रमांक तो एक होगा लेकिन इसका परमाणु भार दो होगा, ठीक है। ट्राइटियम, इसका परमाणु क्रमांक भी एक होगा लेकिन इसका परमाणु भार होगा तीन, ठीक है। अब देखिए इन तीनों ही समस्थानिकों के द्रव्यमानों का अनुपात हमने लिखना है, तो कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले तो इनको अनुपात के रूप में लिख लेते हैं, one H one ratio one H two ratio one H three, ठीक है। तो इनके जो वास्तविक परमाणु भार होते हैं या द्रव्यमान होते हैं, पहले तो उन्हें लिख लेते हैं, फिर उनको शॉर्ट करके लिखेंगे या सिंप्लीफाई करके लिखेंगे, ठीक है। तो हाइड्रोजन का जो पहला समस्थानिक है यानी कि प्रोटियम, ठीक है, जिसे जनरली हाइड्रोजन भी इसी को बोला जाता है, है ना। तो इसका जो परमाणु भार है या फिर द्रव्यमान है वो होता है 1.008 यूनिट, ठीक है। वन एच टू यानी कि ड्यूटीरियम, इसका जो परमाणु द्रव्यमान होता है वो होता है 2.014 यूनिट या फिर इकाई। और वन एच थ्री यानी कि ट्राइटियम, इसका जो परमाणु भार या फिर परमाणु द्रव्यमान होता है वो होता है 3.016। या फिर इनका रेशियो अगर आपको और सिंप्लीफाई तरीके से लिखना है तो हम इनको लिख सकते हैं one ratio two ratio three. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था कि हाइड्रोजन के समस्थानिकों के नाम लिखिए, जो कि हमने बता दिए, प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम। इन समस्थानिकों के द्रव्यमानों का अनुपात भी हमने बता दिया, एक अनुपात दो अनुपात तीन, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, सामान्य परिस्थितियों में हाइड्रोजन एक परमाणविक यानी कि हाइड्रोजन एक परमाणु की अपेक्षा द्विपरमाणुविक यानी कि जिसमें दो परमाणु होते हैं, इस रूप में क्यों पाया जाता है? तो हमने इस पूरे चैप्टर में डाई हाइड्रोजन की बात की, और डाई हाइड्रोजन क्या होता है? एच टू, और इसका मतलब है उसमें हाइड्रोजन के हैं दो परमाणु। तो यही पूछा जा रहा है कि सामान्य परिस्थितियों में द्विपरमाणुविक या फिर डायएटॉमिक रूप में क्यों पाया जाता है हाइड्रोजन। तो देखिए, अगर हम हाइड्रोजन के एक परमाणु की बात करें, ठीक है, जिसे हम H से दिखाते हैं, तो इसके लिए जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वो क्या होता है? वो होता है वन एस वन, ठीक है। तो इसका मतलब है इसके पास है के कोश, और के कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? तो के कोश में है केवल और केवल एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जबकि अगर द्विपरमाणुविक हाइड्रोजन की हम बात करेंगे यानी कि H2, ठीक है, तो यहाँ पर जो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वन एस टू हो जाएगा। और इसका ये मतलब है कि इसके के कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे? इसमें हो जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। और इसका मतलब है इसका के कोश पूर्ण रूप से भर जाएगा, यानी कि इसका ड्यूप्लेट पूरा हो जाएगा। तो इसका ये मतलब है कि द्विपरमाणुक रूप में जो हाइड्रोजन होता है यानी कि H2 होता है वो उत्कृष्ट गैस हीलियम यानी कि जो नोबल गैस है इसकी निकटवर्ती हीलियम उसके विन्यास के समान होता है। तो हम लिख सकते हैं हीलियम के विन्यास या फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के समान या फिर इसके ही जैसा होता है। और इसीलिए ये क्या हो जाता है? ये हो जाता है काफी स्थायी या फिर स्टेबल फॉर्म में। और इसीलिए सामान्य परिस्थितियों में हाइड्रोजन एक परमाणविक की जगह कौन से रूप में पाया जाता है? तो द्विपरमाणविक रूप में पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हम लोग समझ गए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला प्रश्न है कि कोल गैसीकरण से प्राप्त डाईहाइड्रोजन का उत्पादन कैसे बढ़ाया जा सकता है? तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि कोल गैसीकरण अभिक्रिया क्या होती है। तो इस अभिक्रिया में या फिर इस रिएक्शन में कोल यानी कि कार्बन का रूप, ठीक है, तो उस पर वाष्प यानी कि जल की जो गैसियस स्टेट है, गैसियस फॉर्म है, वाष्प या फिर भाप, उसको प्रवाहित करके कार्बन मोनोऑक्साइड और डाईहाइड्रोजन का मिश्रण या फिर मिक्सचर बनाया जाता है, जिसे बोला जाता है सिन गैस। तो इसके लिए जो रिएक्शन होती है या जो अभिक्रिया होती है या फिर जिसे हम समीकरण या इक्वेशन के रूप में लिखते हैं, तो कैसा हो जाएगा? कोल प्लस H2O जो कि वाष्प के रूप में प्रवाहित की जा रही है और बन जाता है प्रोडक्ट की तरफ carbon monoxide plus dihydrogen gas के फॉर्म में, ठीक है। और इन दोनों के मिक्सचर को ही क्या बोला जाता है? इन्हें बोला जाता है सिन गैस, ठीक है। तो इतनी बात हमें पता चल गई। डाईहाइड्रोजन का उत्पादन सिन गैस में उपस्थित जो कार्बन मोनोऑक्साइड है इसकी आयरन क्रोमेट उत्प्रेरक या फिर कैटलिस्ट की उपस्थिति में भाप के साथ क्रिया करा के इसकी मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। किसकी मात्रा को? डाईहाइड्रोजन की मात्रा को। तो इसके लिए रिएक्शन या फिर इक्वेशन क्या होगी वो भी हम लिखते हैं। देखिए, कार्बन मोनोऑक्साइड गैसियस फॉर्म में प्लस भाप या फिर पानी की गैसियस स्टेट और कौन सा कैटलिस्ट हम यूज़ कर रहे हैं? तो आयरन क्रोमेट का हम यूज़ कर रहे हैं F E C R O four ठीक है? और इसके ब्रैकेट में लिख लीजिएगा आप लोग भी, ये क्या है? उत्प्रेरक है या फिर कैटलिस्ट है और यहाँ पर टेम्परेचर छह सौ तिहत्तर केल्विन है या फिर 673 केल्विन है और उत्पाद की तरफ़ बन रही है carbon dioxide plus dihydrogen gas, ठीक है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस के निकलने के साथ ही अभिक्रिया अग्र दिशा में यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में विस्थापित हो जाती है और इसे ही जल गैस स्मृति अभिक्रिया कहा जाता है। और ये सब हम चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं और दोबारा से हमारा रिवीजन भी हो गया है, ठीक है? तो इस क्वेश्चन को भी आप लोग समझ गए हैं ना अच्छे से। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। अगला प्रश्न है, जल के स्वतः प्रोटोनीकरण से आप क्या समझते हैं और इसका क्या महत्व होता है? तो देखिए, जो यहाँ पर क्वेश्चन में एक टर्म यूज़ हुआ है स्वतः प्रोटोनीकरण, तो इसका क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग होता है स्व आयनन, यानी कि अपने आयनों में टूट जाना, ठीक है? तो इसके लिए जो रिएक्शन होती है या इक्वेशन होती है वो क्या होती है? तो देखिए, H2O लिक्विड फॉर्म में प्लस H2O लिक्विड फॉर्म में, यहाँ पर होगी एक रिवर्सिबल रिएक्शन या फिर उत्क्रमणीय अभिक्रिया और बनेगा हाइड्रोनियम आयन यानी कि H3O positive ion plus hydroxyl ion यानी कि OH निगेटिव आयन, ठीक है। यहाँ पर H2O जो कि किसकी तरह कार्य कर रहा है, ये कार्य कर रहा है अम्ल की तरह, तो इसको हम क्या लिखेंगे, अम्ल, और यहाँ पर अम्ल एक के रूप में हम इसको प्रयोग करेंगे, ठीक है। और ये अम्ल की तरह कार्य क्यों कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये प्रोटॉन का कर रहा है त्याग या फिर प्रोटॉन को डोनेट कर रहा है, ठीक है। और ये बन रहा है क्षार, जिसको हम क्षार एक बोलेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो जल है वो किसकी तरह कार्य कर रहा है, क्षार की तरह कार्य कर रहा है। और ये किसकी तरह कार्य कर रहा है, तो ये अम्ल की तरह कार्य कर रहा है। ये है अम्ल दो और ये है क्षार दो, ठीक है, क्योंकि ये प्रोटॉन को क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है, इसीलिए। और स्वतः प्रोटॉनीकरण के कारण जो जल होता है वो ब्रॉन्स्टेड अम्ल और ब्रॉन्स्टेड क्षार दोनों की ही तरह कार्य करता है। इसलिए जो जल होता है या वाटर होता है उसकी प्रकृति को क्या बोला जाता है, उभयधर्मी प्रकृति बोला जाता है। तो इसके लिए आप एक एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं अपनी नोटबुक में। तो इसको लिखिए, देखिए H2O लिक्विड फॉर्म में प्लस अमोनिया यानी कि NH3 जो कि लिक्विड फॉर्म में एक रिवर्सिबल प्रोसेस हो रही है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया हो रही है, बन रहा है अमोनियम आयन यानी कि NH4 positive ion plus hydroxyl ion यानी कि OH निगेटिव आयन, ठीक है। और यहाँ पर जो H2O है वो किसकी तरह कार्य कर रहा है? वो कार्य कर रहा है अम्ल की तरह, और इसे हम क्या बोलेंगे? अम्ल एक, ठीक है। क्योंकि ये प्रोटॉन का त्याग करेगा या फिर प्रोटॉन डोनेट करेगा, इसीलिए यहाँ पर जो ये OH नेगेटिव आयन बन रहा है वो क्या है? क्षार एक है, ठीक है, क्योंकि ये क्या करेगा? प्रोटॉन को ग्रहण करेगा। और इसी तरह से ये क्या है? ये हो जाएगा अम्ल दो, ठीक है, और ये हो जाएगा क्षार यानी कि बेस टू, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्वतः प्रोटॉनीकरण अभिक्रिया को समझ पाए अच्छे से। इसका क्या मतलब होता है? स्व आयनन यानी कि अपने आयनों में टूट जाना, ठीक है। और ये भी हमने डिस्कस कर लिया कि क्योंकि स्वतः प्रोटोनीकरण के कारण जो वाटर होता है या जल होता है वो अम्ल और क्षार दोनों की ही तरह कार्य करता है, जो कि हम इन इक्वेशंस में देख पा रहे हैं। इसीलिए ये एम्फोटेरिक नेचर या फिर उभयधर्मी प्रकृति का होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हो गया अच्छे से सॉल्व। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो अगला क्वेश्चन है कि हाइड्राइड अंतराल क्या होता है या जिसे आप हाइड्राइड गैप भी बोलते हैं। तो ये हमने चैप्टर में बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था, आप चैप्टर के लेक्चर्स में जाके भी इसको रिवाइज कर सकते हैं और यहाँ पर भी मैंने इसको अच्छे से डिफाइन कर दिया है आप लोगों के लिए, तो आप डायरेक्टली इसकी डेफिनेशन या फिर इसको अच्छे से नोट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझ लेना है, लेक्चर से भी इसको रिवाइज कर लेना है और नोट करके रख लेना है ताकि एग्जाम के पहले आप इसको रिवाइज कर पाएं। तो देखिए इसका आंसर आप किस तरीके से करेंगे। आप बोल सकते हैं कि वर्ग यानी कि ग्रुप थ्री, फोर और फाइव की जो संक्रमण धातुएं होती हैं या फिर ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं वो धात्विक हाइड्राइड का निर्माण करती हैं, ठीक है। उसके बाद वर्ग छह में यानी कि ग्रुप सिक्स में क्रोमियम एक ऐसी धातु है जो कि हाइड्राइड का निर्माण करती है। लेकिन इसके बाद एक गैप बन जाता है, एक अंतराल सा बन जाता है, क्योंकि इसके बाद के जो वर्ग होते हैं सात, आठ, नौ, इनसे रिलेटेड जो धातुएं हैं या फिर जो मेटल्स हैं वो कोई भी हाइड्राइड का निर्माण नहीं करती हैं और इसी को क्या बोला जाता है? हाइड्राइड अंतराल या फिर हाइड्राइड गैप बोला जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप समझ गए, इसको अच्छे से नोट कर लीजिए कॉपी में। और इस तरीके से हमने इस चैप्टर के यानी कि हाइड्रोजन यानी कि चैप्टर नंबर नाइन्थ के बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर लिए जो कि हमारे एग्जाम्स में आ सकते हैं। अब आपका काम है इन्हें अच्छे से रिवाइज कीजिए, इनके नोट्स बनाइए और इनसे ही रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस भी अगर आपको मिलते हैं तो उनको भी सॉल्व करते रहिए।